हेलो दोस्तों, दिल की गहराई से आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है, क्योंकि आप लोग अपने कीमती वक्त निकल कर आते हैं वीडियो देखने के लिए, इसलिए तो सबसे पहले आप लोगों को थैंक यू बोलूँगा। और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आने वाले दिन में जो भी वीडियो का नोटिफिकेशन होगा मैं आप लोगों तक भेज पाऊँगा। तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है, तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाले जो भी नोटिफिकेशन हो पहले भेज पाऊँगा। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि ये कंपनी करती क्या है। तो ये कंपनी फार्मा सेक्टर के लिए काम करती है, ठीक है। अब देखोगे कि भारत में किस तरीके से फार्मा सेक्टर ग्रो करती है भाई, बहुत डिमांड है, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो हम इंडिया में बना ही नहीं पाते, तो हमें बाहर से लाना पड़ता है। लेकिन आजकल के डेट में इंडिया में हर वो चीज़ बनना स्टार्ट हो गया है जो पहले नहीं बनता था। हर वो मेडिसिन बनना स्टार्ट हो चुका, पहले हम ज़्यादा से ज़्यादा इंपोर्ट करते थे, ठीक है। अब एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट अगर आप देखोगे, इसको शॉर्ट में बोला जाता है एपीआई। तो ये हमारे इंडिया में क्या है कि बहुत कम कंपनी बनाती है और ये जो छोटी सी कंपनी है ये बना रही है। और इसके साथ साथ और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जिसके ऊपर ये कंपनी काम कर रही है फार्मा सेक्टर में। केवल 700 करोड़ का मार्केट कैप आपको देखने को मिल रहा है। इस कंपनी की ग्रोथ देख लीजिए, देख सकते हो, इनकम स्टेटमेंट आप देख लो यहाँ पर एनुअली। तो भाई कंपनी पहले कुछ भी नहीं कमाती थी, कुछ भी नहीं कमाती थी। कंपनी का यहाँ पे देखोगे तो रेवेन्यू भी जीरो टाइप का आता था। और आजकल की अगर आप देखोगे तो भाई कितने बिलियन में जा चुकी है कंपनी, अगर आप देखोगे तो 5 बिलियन तो कंपनी का रेवेन्यू जनरेट हो रहा है भाई। और यहाँ पर देख लीजिए तो 10 मिलियन तो कंपनी का नेट इनकम हो रहा है यहाँ पर। और पहले कितना था तो यही 900 मिलियन था। सोच लो कहाँ से कहाँ कंपनी ने ग्रो किया। तो ये बहुत छोटी सी कंपनी थी, इस वजह से इसमें काफ़ी ज़्यादा फास्ट ग्रोथ देखने को मिला है। अब ये है कंपनी के रिजल्ट, ये आपको देखने को मिला। नेट प्रॉफिट मार्जिन थोड़े बहुत गिरे हैं, नेट प्रॉफिट मार्जिन, लेकिन अगर नेट प्रॉफिट मार्जिन को कंपनी अगर इंप्रूव कर लेती है तो और सारी चीज़ें सही हो जाती है। बैलेंस शीट वगैरह अगर आप देखोगे तो पहले कंपनी के पास कुछ भी नहीं था, ना ही ज़्यादा असेट था ना ही लाइबिलिटी था। आजकल के डेट में अगर आप देखोगे तो कंपनी के पास ज़्यादा असेट है और लाइबिलिटी भी है। देख लो टोटल असेट और टोटल लाइबिलिटी। लेकिन फिर भी अगर आप देखोगे कंपनी के पास मानते हैं कि असेट और लाइबिलिटी सेम है, लेकिन फिर भी कंपनी बहुत छोटी है। तो जब छोटी कंपनी होती है तो ज़्यादातर ये कंपनी जो है पैसे रेज करके ही काम करती है। और ये है कंपनी के पास असेट और लाइबिलिटी का डेटा आपको जो बताया जा रहा है। जो असेट है वो 480% के हिसाब से ग्रोथ हो रहा है और जो लाइबिलिटी है 531% के हिसाब से। तो लाइबिलिटी थोड़ा कम इंक्रीज होना चाहिए तो ज़्यादा अच्छा माना जाता है, ठीक है। और जहाँ तक कि कैश की बात करते हैं तो कंपनी के पास कैश नहीं है। कभी-कभी कंपनी के पास कैश आता है और कभी-कभी नहीं आता है, क्योंकि बहुत छोटी सी कंपनी है। इस कंपनी ने 15 से बीस हज़ार परसेंट तक का रिटर्न निकाल के दिया है। बताया जा रहा है 16,876% का रिटर्न निकाल के दिया है। देखो समझो, ये माना जाता है कि penny stock highly risky securities होती है। पेनी स्टॉक जो होता है हाईली रिस्की होता है, बहुत ज़्यादा रिस्क होता है, बहुत का मतलब हद से ज़्यादा रिस्क होता है, ठीक है। With a small market capitalisation that trade for, यहाँ पर देख सकते हो, मतलब कि बहुत लो प्राइस पे चलते हैं, बहुत नॉर्मल मतलब चलते हैं।
देख लीजिए, यहाँ पर ये भी आपको बताया जा रहा है, क्या बताया जा रहा है आपको कि पेनी स्टॉक रिस्की तो होते हैं, तो पूरी चीज़ें बताओ ना भाई, केवल रिस्की होते हैं क्या, केवल लॉस ही देते हैं? नहीं नहीं, जब ये रिस्की होते हैं ना तो some of them also have the potential to turning a small investment into, यहाँ देख सकते हो फॉर्च्यून, इतना बड़ा रिटर्न निकाल के दे सकता है आपको। इसके बारे में कौन बताएगा? केवल ज़्यादातर लोग इसी चीज़ को देखते हैं कि भाई रिस्की है, रिस्की तो है, रिस्की क्या नहीं है भाई, लाइफ भी तो रिस्की है, रोड पे चल रहे हो वो भी तो रिस्क है ना। लेकिन अगर आपने सही जगह पे पैसे लगाए तो भाई किस तरीके से आपका पैसा डबल होना स्टार्ट हो जाएगा सिंगल डे में, ये खुद को भी नहीं पता। चलिए कैलकुलेटर निकाल के कैलकुलेट करके आपको दिखाता हूँ कि रिस्क को कैसे मैनेज करते हैं। अगर आपने सौ रुपये का भी इन्वेस्टमेंट किया, देखो आजकल के डेट में मुझे लगता है कि सौ दो सौ रुपये कोई बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट नहीं होता है, तो कम से कम हम मान लेते हैं कि अगर आपने केवल ढाई सौ रुपये का भी इन्वेस्टमेंट किया पर मंथ, इतना तो एक बच्चा भी बचा लेता होगा भाई अपना पैकेट मनी। अगर हम इसको ट्वेल्व कर देते हैं तो कितना हो जाता है, थ्री थाउजेंड। अगर इसी चीज़ को हम क्या कर देते हैं कि बारह, दस सालों के लिए कर देते हैं, हमें लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करना है ना, है कि नहीं है? तो अगर आप देखेंगे तो कितना हो जाता है भाई, तो थर्टी थाउजेंड रुपीज़ हो जाता है। अगर हम इसको कितना निकालते हैं, सोलह हज़ार परसेंट था ना, वन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड समथिंग था, मान लेते हैं थ्री हंड्रेड परसेंट मान लेते हैं, ठीक है। तो कितना बड़ा रिटर्न देखने को मिलेगा भाई यहाँ पर, देख लो कितने लाख रुपए ये हो गए, कितने लाख रुपए हो गए भाई, फोर्टी एट लाख रुपीज़ हो जाएंगे, फिर forty eight lakh ninety thousand rupees हो जाएंगे केवल ढाई सौ रुपये का इन्वेस्टमेंट। अगर ये डूब भी गया ढाई सौ रुपये का इन्वेस्टमेंट, अगर आपने दस सालों में तीस हज़ार रुपये अगर आपने गवा भी दिए तो भाई दस सालों में तीस हज़ार रुपये कोई बहुत बड़ा लॉस है क्या? ये तो नॉर्मली एक इंसान कर लेता है, लेकिन अगर यही तीस हज़ार रुपये अगर चल गया तो भाई आपके पास कितना पैसा होगा। उसके बाद आपको ना मेहनत करने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। अगर आप छोटे मोटे काम करते हो तो आप बड़ा काम करना स्टार्ट कर दोगे। इन्वेस्टमेंट कितना था तो रिस्क होता है। अगर कुछ लोग क्या करेंगे भाई, कुछ लोगों का पाँच लाख रुपए है तो वो क्या करेंगे, सारा पेनी स्टॉक के ऊपर डाल देंगे, तो डालेंगे तो ये डूब जाएगा तो कहानी तो खत्म हो ही जाएगी। इस तरीके से नहीं डालना है। पेनी स्टॉक एक ऐसा स्टॉक होता है जो दो साल बाद चलता है, तीन साल बाद चलता है, पाँच साल बाद चलता है। कुछ ऐसे स्टॉक होते हैं जो पाँच सालों के बाद भी चलना स्टार्ट करते हैं, समझ रहे हो ना। टाटा ग्रुप की टाटा एलेक्सी जो स्टॉक है वो पाँच सात साल के बाद चलना स्टार्ट हुआ था। बजाज फाइनेंस भी जो है वो पाँच सालों के बाद चलना स्टार्ट हुआ था। बहुत सारे ऐसे स्टॉक है, तो कम से कम आपको 10 सालों तक आपको पेनी स्टॉक्स में देना होगा। और अगर, अगर आपने छोटा भी इन्वेस्टमेंट कर दिया, कितना मैंने आपको बताया केवल ढाई सौ, तो फिर आप सोच लीजिए कितने, अगर ढाई सौ की जगह पाँच सौ अगर आपने रुपए कर दिए तो भाई करोड़ों के मालिक बन जाओगे फिर यहाँ पर। इस कंपनी का नाम है रेमिडियम लाइफ केयर लिमिटेड। आज के रेट में दिख तो रहा होगा दो हज़ार रुपये का, लेकिन भाई आज के रेट में भी ये पेनी स्टॉक है केवल सात सौ सत्तर करोड़ का है। तो यहाँ से भी कंपनी अगर पाँच दस गुना और हो जाता है तो कोई बड़ी बात नहीं होती है।
लेकिन हमें खरीदना नहीं है, याद रखिएगा हमें खरीदना नहीं है, ठीक है। अब प्रमोटर्स ने अपना माल बेचा है, हो सकता है कि वो प्रॉफिट बुक करेंगे, तो ऐसे स्टॉक्स में एंट्री मत लीजिएगा। अगर आपने पहले से इन्वेस्ट कर रखा होता तो आज के डेट में भाई आप कितने बड़े आदमी होते, कितने बड़े आदमी होते, सोच लीजिए। तो इसलिए पेनी स्टॉक रिस्की ज़रूर होते हैं, लेकिन अगर पेनी स्टॉक्स में अगर आपने सोच समझ के सही तरीके से इन्वेस्ट किया ना तो आपकी ज़िंदगी बदलने में भी ज़्यादा टाइम नहीं लगाएंगे ये लोग। कंपनी का नाम यहाँ दिया हुआ है, देख लीजिए। अब आप लोग कमेंट करके बताइए कि पेनी स्टॉक रिस्की होते हैं, तो रिस्की तो हर चीज़ होता है भाई, आप खाते हो वो भी रिस्क है, हवा लेते हो वो भी रिस्क है, हवा में वायरस हो गया तो समझ रहे हो ना। तो लेकिन रिस्क तो हर जगह है, लेकिन रिस्क को कैसे मैनेज करना है वो भी तो देखना होगा। रिस्क मैनेज करना अगर आपको सीखना है तो कमेंट कीजिएगा, मैं आपको और अच्छे तरीके से सिखाऊंगा। और अगर आप स्टॉक मार्केट में नहीं हो तो अपना demat account एंजल में ओपन कर सकते हो, जहाँ पर आपका demat account बिल्कुल फ्री, डिलीवरी चार्जेस फ्री, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंट्राडे में। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, मिनटों में जाकर अपना demat account वगैरह ओपन कर सकते हैं बिल्कुल फ्री में।